दोस्तों, अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने 2022 में एक बार ये स्टेटमेंट कही थी। सबसे पहले मैं स्टेटमेंट डिस्कस करूंगा क्योंकि इस पूरे करंट अफेयर को डिस्कस करने के लिए ज़रूरी है जानना कि स्टेटमेंट क्या है। देखिए, अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने 2022 में एक जो स्टेटमेंट कही थी ना, वो ये कही थी कि pakistan दुनिया का सबसे खतरनाक मुल्क है क्योंकि उसके पास बिना कंट्रोल का परमाणु हथियार है। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि pakistan के पास परमाणु हथियार तो है, pakistan से डरने की अभी जो ये बात है वो पूरी दुनिया को सता रही है। कारण क्या है उसका, जो अगर बैकग्राउंड देखा जाए वो ये है कि pakistan के पास जो है इकोनॉमी जो है pakistan की गिरती जा रही है, जैसे किसी समय में श्रीलंका की गिरी। और मैं इवन इंडिया का भी उदाहरण दूंगा कि इंडिया में भी जिस समय इकोनॉमी गिरी थी एकदम से, तो उस समय इंडिया ने क्या किया था और pakistan इस समय क्या कर सकता है और क्या नेगेटिव भी कर सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज हैं। ठीक है, तो इस पूरे करंट अफेयर को समझते हैं। स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर, और ये चैनल अनअकैडमी का ही पार्ट है। तो अभी स्टार्ट करते हैं, है ना, और शेयर करिएगा मैक्सिमम। दोस्तों, अगर आप एग्जाम सीएचएसएल का या फिर एमटीएस का या फिर सीडीएस का या फिर सीएचएसएल का या फिर कोई भी अन्य एग्जाम अगर आप देने वाले हैं, मे बी क्वाइट पॉसिबल कि आपको कंटेंट की आवश्यकता हो, आपको रेगुलर पढ़ने की आवश्यकता हो, कुछ ऐसा करंट अफेयर चाहिए हो बारह महीने का, वो सब आपको जो है पूरा जीएस आपको चाहिए। बारह महीने का करंट अफेयर चैप्टर वाइज अगर आपको चाहिए बारह महीने का एक ही में, तो आप मेरे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं, AmanSir wifistudy. और इसमें सबसे ज़्यादा बच्चे जिसमें कनेक्टेड होंगे उसको सर्च करना, ज्वाइन करना उसे, और पूरा करंट अफेयर देखिए, क्योंकि आपका करंट अफेयर आपके एग्जाम की गेम बदलता है। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप आज ही करंट अफेयर पूरा जो है रिवाइज कर दें। अगर आपके एग्जाम में थोड़ा सा समय है, दस दिन का समय है, पाँच दिन का समय है या उससे ज़्यादा का समय है, तो करंट अफेयर ज़रूर देखिए। मेरे टेलीग्राम पे पूरा करंट अफेयर अवेलेबल रहता है। ठीक है, बारह महीने का पूरा करंट अफेयर है और जीएस भी पूरी अवेलेबल है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन, बाकी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंत में। देखिए, अभी क्या कंडीशन है कि आ, pakistan का जो पूरा कोष है, ठीक है, जैसे इंडिया आ, का पूरा करेंसी रिजर्व है, फॉरेन करेंसी रिजर्व जो है वो ख़त्म हो रहा है, ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा है। इसके आंकड़े भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अगर कोई कोई भी देश ऐसा है जिसको विदेशी सामान खरीदना है तो उसको विदेशी मुद्रा चाहिए होती है, है ना, तो pakistan को भी वो फॉरेन करेंसी चाहिए, फॉरेन रिजर्व चाहिए। ठीक है, पहली बात तो pakistan के फॉरेन रिजर्व्स खत्म हो रहे हैं और कितने दिन के बचे हैं इस चीज़ को भी डिस्कस कर लेंगे। अब ये फॉरेन रिजर्व जो है क्यों खत्म हो रहे हैं, पहले तो मैंने आपको एक दिन एक वीडियो बनाई थी और मैंने इसमें कहा था कि pakistan की जो महंगाई की दरें हैं वो तेईस परसेंट से भी ऊपर जा चुकी हैं।
पेट्रोल का दाम वहाँ पे 300 छूने वाला है, बाकी जितने भी सामान है वो सारे महंगे हो गए हैं। अब जब चीज़ें महंगी हो रही हैं तो ऑब्वियसली उसको महंगी चीज़ों को खरीदने के लिए भी पैसा चाहिए, और जब पैसा ज़्यादा खर्चोगे तो वो ख़त्म तो हो गई है ना। तो खाली हो गया pakistan, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही होगी, ठीक है। अब pakistan जो खाली हुआ है उसमें क्या-क्या आंकड़े देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। देखिए pakistan के पास ना विदेशी मुद्रा का भंडार महज सिर्फ 3 अरब डॉलर का है, यानी कि अगर इसको अपने भारत के या फिर रुपीस में देखें तो 25,000 करोड़ का है, ठीक है। इतना पैसा सिर्फ pakistan सिर्फ 3 हफ्ते तक चला सकता है, ठीक है। कोई भी चीज़ें जैसे ऑब्वियसली मान लो अब pakistan को बाहर से ऑयल लेना है, ठीक है, तो pakistan 3 हफ्ते तक तो ले लेगा, उसके बाद जब नहीं ले पाएगा तो उसकी दरें pakistan में 500, 600, 700, 1000 भी हो सकती हैं, क्वाइट पॉसिबल, क्योंकि उसके पास है नहीं पैसा अब खरीदने के लिए, जब है नहीं तो जो बचा हुआ है वो बहुत महंगा हो जाएगा, तो इन्फ्लेशन एकदम से बहुत ऊपर जाने वाला pakistan में, ऐसा अनुमान है और पॉसिबिलिटी है। और, अ, मे बी पॉसिबल कि imf थोड़ी सी हेल्प कर दे pakistan की, अदरवाइज जो है ये, अ, इन्फ्लेशन बहुत हाई जाने वाला है। अगर देखा जाए pakistan की जो रुपी करेंसी है, ऑफिशियल pakistan की करेंसी ये 1948 में बनी थी, इंडिया के आसपास के बहुत सारे देशों की करेंसी रुपी है, ठीक है। ये इशू कौन करता है? pakistan का स्टेट बैंक ऑफ pakistan, जिसको सेंट्रल बैंक भी कहा जाता है, ठीक है। इंडिया में जैसे आरबीआई है वैसे ही स्टेट बैंक ऑफ pakistan है, ठीक है, जैसे अमेरिका में फेडरल बैंक है। रुपी शब्द जो है ये संस्कृत वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है, ठीक है, सिल्वर, ठीक है, सिल्वर होता है, रॉट सिल्वर को रुपी कहा जाता है, ठीक है, एक सिल्वर का कॉइन। आज के समय में तो हम खैर इसे, अ, फेट कर न, नोट जो है वो अलग हो गए, लेकिन फिर भी कंसेप्ट यही है, ठीक है। जो pakistan के पास अभी, अ, जो इससे पहले था 2022 में 16 अरब डॉलर था, 16 अरब डॉलर था, आज के समय में 3 अरब डॉलर हो गया है 2023 में, यानी कि 25,000 करोड़ के आसपास विदेशी मुद्रा। ये बहुत संकट का कारण है pakistan में। श्रीलंका के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, श्रीलंका के साथ भी कुछ ऐसा होता है, लेकिन श्रीलंका की बात यह थी कि उनके पास कोई न्यूक्लियर वेपन नहीं है। अब पॉइंट आता है कि अमेरिका के राष्ट्रपति ने ये जो स्टेटमेंट कही थी कि pakistan से, pakistan दुनिया का सबसे खतरनाक मुल्क है, क्या ये बात सही होती है? तो हाँ, देखिए अब कैसे सही होती है इसको भी जानेंगे। देखिए pakistan ना वन ऑफ द 9 स्टेट है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है। अगर देखा जाए क्वांटिटी के हिसाब से अच्छा खासा क्वांटिटी pakistan के पास भी है कंपेयरिंग विद इंडिया, ठीक है। चाहे pakistan ने न्यूक्लियर वेपन कैसे भी बनाया, pakistan के पास न्यूक्लियर वेपन है, ठीक है। कब बनाया गया था? 1972 में वहां की प्राइम मिनिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो, ठीक है, इनके द्वारा एक डेलीगेशन लाई गई थी जिस pakistan एटॉमिक एनर्जी कमीशन, ठीक है, उसमें मुनीर अहमद खान थे और भी बहुत सारे व्यक्ति थे, और उन्होंने 1976 तक ये टारगेट किया था कि हम न्यूक्लियर वेपन स्टेट बनेंगे। तो pakistan इस समय न्यूक्लियर वेपन स्टेट है। लेकिन नेगेटिव पॉइंट क्या है कि pakistan एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर वेपन स्टेट ना तो इंडिया की नज़र में है, ना तो किसी और देश की नज़र में। अगर कोई कहना है कि इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन है तो दुनिया को डरने की ज़रूरत है तो कभी भी नहीं, क्योंकि इंडिया एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट होने के साथ रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर वेपन स्टेट है, ठीक है। लेकिन pakistan इतना रिस्पॉन्सिबल नहीं, क्योंकि टेररिज्म एंड ऑल बहुत सारी चीज़ें हैं। इवन कुछ आ, समय पहले एक न्यूज़ आई थी कि pakistan जो है न्यूक्लियर वेपन नॉर्थ कोरिया को बेच रहा है, वेपन नहीं मटेरियल बेच रहा है नॉर्थ कोरिया को। बेसिकली मटेरियल क्या है, मोनिल और एकोनल, ये मटेरियल होता है जो कि रिस्ट्रिक्टेड आइटम है सप्लाई करने के लिए, इसको सप्लाई नहीं किया जा सकता, ठीक है। जो एटॉमिक एनर्जी कमीशन है वो ये कहता है कि इस मेटल को, मटेरियल को सप्लाई नहीं किया जा सकता, लेकिन pakistan जो है नॉर्थ कोरिया को ये बेच रहा था। नॉर्थ कोरिया आप सभी जानते हैं हर्मिट किंगडम है, उसको कोई कुछ नहीं बेचता, लेकिन pakistan बेच रहा है। यूनाइटेड नेशन का जो है जो रूल्स है उसका वॉयलेशन है तो उस पर सैंक्शन भी लगा, ठीक है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी का एक उदाहरण बता रहा हूं मैं आपको। तो अब क्वाइट पॉसिबल कि जैसे अब pakistan के पास न्यूक्लियर वेपन है, pakistan अगर उसे बेचता है तो क्वाइट पॉसिबल pakistan के बाद अथार पैसा आए, है ना, है ना। लेकिन अगर वेपन बेचा जाता है तो वो किसी के भी हाथों में जा सकता है, मे बी किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के हाथों में चला जाए। उसका नेगेटिव यूज़ क्या होगा, वो नेगेटिव यूज़ किसी भी देश पे हो सकता है, अमेरिका पे हो सकता है, इंडिया पे हो सकता है, वॉर के चांसेस हो सकते हैं। ये क्वाइट पॉसिबल है ये सब चीज़ें होने के, ठीक है। तो थोड़ा सा इसमें all over the world economy को देखना पड़ेगा कि किस तरीके से pakistan की इकोनॉमी को थोड़ा बहुत संभाला जा सके, ठीक है। और उसके लिए imf कुछ ना कुछ करने वाला है, ठीक है। जैसे श्रीलंका के केस में आ, किया गया है, वैसे अब pakistan के केस में किया जा सकता है। लेकिन अब चीज़ें जो है, अभी तो बात है कि अभी कंडीशन कैसी है। अभी कंडीशन कुछ ऐसी है कि pakistan सरवाइव कर जाएगा तो ज़्यादा सेफ रहेगा सब कुछ, है ना। तो सिंपल सी, एज सिंपल एज this, जितना हमारे आसपास के लोग शांत होते हैं या फिर ठीक ठाक जी लें, वैसे ही आज हम भी जी पाते हैं ना, तो वो ज़रूरी है कि सेफ्टी रहे हर जगह, ठीक है। अब बाकी इंडिया का क्या इसमें रिस्पॉन्स रहता है, देखो इंडिया को भी ये चीज़ झेलनी पड़ी थी। इंडिया के पास तो pakistan के बाद तो ज़्यादा है, अपने पास तो बहुत कम था। जिस समय 1991 के आसपास जब मनो मनमोहन सिंह थे, पीएम नरसिम्हा राव थे, उस समय इंडिया की इकोनॉमी एकदम से ख़त्म हो गई थी, ठीक है। बेल आउट हो गया था, हमारे इंडिया में पैसा ही नहीं था बिल्कुल भी, है ना। तीन दिन का पैसा था अपने पास। इंडिया ने क्या किया उस समय, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और ये सब लाया, जो उस समय की रिक्वायरमेंट थी वो आया, जिसकी वजह से इंडिया उस समय सेफ खेल गया।
टू और थ्री के आसपास का जो एलपीजी फॉर्मूला है वो आप सभी जानते होंगे उसके बारे में। तो ये कंसेप्ट है जो इंडिया ने फॉलो किया। श्रीलंका जब देश बर्बाद हुआ तो उसने जो है imf से मदद मांगी, ठीक है। Let's see कि pakistan का क्या सोल्यूशन निकल के आता है, ठीक है। चलिए, तो फिर बाकी आप क्या करें, आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें AmanSir wifistudy। देखो जब आप करंट अफेयर आप टॉपिक टू टॉपिक पढ़ते हैं दैट्स गुड, बट आपके एग्जाम में 12 महीने का जो करंट अफेयर आएगा ना वो पूरा मेरे टेलीग्राम पे एक ही पीडीएफ में अवेलेबल है। 100 चैप्टर का कंटेंट है, उसमें कुछ करंट अफेयर है पूरा 12 महीने का, बाकी जीएस है पूरी, ठीक है। आप यूटिलाइज कर सकते हैं। Telegram channel AmanSir wifistudy search करो, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड है उसमें जुड़ो आप। बाकी जो आपके लिए बैचेज हैं, ठीक है, ये भी यूटिलाइज करिए। देखो सिंपल सा है, एसएससी के नोट्स, एसएससी स्टोर बेनिफिट्स, ये 20% एक्स्ट्रा डिस्काउंट, ये सब आपको मिल रहा है, ठीक है। नए नए बैचेस मिल रहे हैं, सब आपको मिल रहा है एसएससी गोल में, कोड लाइव मनी यूज करें तो यूटिलाइज करिए। बाकी मिलते हैं आप सभी से टेलीग्राम चैनल पे शाम को 7 बजे मैं एक लाइव क्लास लेने वाला हूँ वाईफाई स्टडी पे, उसका भी लिंक आपको इसे मिलेगा। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए और अपने व्यूज ज़रूर दीजिए कि जो है और कौन कौन से वीडियोस करंट अफेयर्स के जो इशू हैं जो आपको समझ नहीं आते उस पर करंट अफेयर पे वीडियो लाई जा सके, ठीक है। तो धन्यवाद आप सभी का, बाय बाय।